हेलो नीट एस्पायरेंट्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया हो, अच्छे हो, मस्ती में हो? देखो, अभी हम लोग बात करने वाले हैं कि जो एनटीए में लेटर क्यों दिया गया पहले, एनटीए से पहले एनटीए में ना लेटर दे करके डायरेक्ट Supreme Court में पीआईएल क्यों नहीं दायर किया गया। देखिए, जो इसके पीछे कुछ टेक्निक्स है, ठीक है, आप लोग को पता होना चाहिए कि अपने इंडिया में इतने केसेस पेंडिंग है, ठीक है, और अगर यहाँ पे लीगल प्रोसेस में जाओगे ना तो इतना टाइम लगेगा कि उसका रिजल्ट आ, आते आते तुम्हारी उम्र पास हो जाएगी। तो दैट्स वाई इसके पीछे कुछ टेक्निक्स है जिसके लिए ये चीज़ किया गया है, तो उसके बारे में अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एक चीज़ रिक्वेस्ट है आप लोग से, और आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है मेरे पिछली वीडियो पे, और आप लोग से रिक्वेस्ट भी किए थे कि आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे वीडियो को, और डेफिनेटली ये मेरा हक बनता है और आप लोग से, क्योंकि आप लोग का प्यार जरूर चाहिए, सपोर्ट जरूर चाहिए। कोई भी टीचर्स और स्टूडेंट्स और क्रिएटर कुछ भी कर रहा है तो डेफिनेटली अगर पॉजिटिव चीज़ कर रहा है तो सपोर्ट मिलना चाहिए, जो कि आप लोग दिए हो। और फिर से आप लोग से यही मतलब आशा करता हूँ कि डेफिनेटली आगे भी मिलेगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब के रूप में आप लोग का प्यार सपोर्ट, और जो इस जो भी है इस मूवमेंट में और से अधिक से अधिक लोगों को जोड़ जोड़ करके। तो अब बात करते हैं कि देखो, जब हम लोग इस केस को एनटीए में पहले ना दे करके, मतलब लेटर विदाउट एनटीए के डीजी को लेटर सबमिट करके अगर डायरेक्ट Supreme Court में जाते ना, तो Supreme Court क्या करता, पहले आपको भेज देता कि भाई एनटीए के डीजी से जाके ये लेके आओ उसका रिटर्न स्टेटमेंट कि उनका इस पर क्या ये है, क्योंकि अभी तक एनटीए का जो है कोई रिटर्न स्टेटमेंट नहीं है इस पर नीट 2021 को लेकर के, ठीक है, जो भी है सोशल मीडिया में है, ठीक है, रिटर्न स्टेटमेंट कोई कुछ भी नहीं है, तो वो Supreme Court आपसे मांग देता, उसके लिए एक नया डेट पड़ता, आप समझ सकते हो। तो ये चीज़ें ना हो, दैट्स वाई पहले एनटीए के डीजी को लेटर लिखा गया है कि आप इस पर रिप्रेजेंटेशन दीजिए और आपका क्या व्यू है वो शेयर कीजिए, और फिर हम जाके इसको Supreme Court में देंगे, ताकि आप लोग का टाइम बचे और ये प्रोसेस जल्दी हो जाए, ठीक है। इस चीज़ को समझना जरूरी है, नहीं तो डायरेक्ट Supreme Court में जाते, Supreme Court पीछे भेज देता, फिर यहाँ से वहाँ जाते, मतलब एक स्टेप बढ़ जाता। तो इस चीज़ को ऐसा ना हो, दैट्स वाई एनटीए को डीजी को पहले लेटर दिया गया है। लेकिन अभी उनको दिया लेटर दिया गया था, उनको बताया गया था कि twenty four, within twenty four hour आप इस पर अपना जो रिटर्न स्टेटमेंट दीजिए और आपका जो व्यू है वो प्रेजेंट कीजिए, बट अभी तक कोई उनका जो स्टेटमेंट नहीं आया है। और देखते हैं जैसा भी कुछ आता है, ये तो डेफिनेट है कि अगर पॉजिटिव रिस्पांस नहीं रहा तो वो जो भी है इसमें टीचर्स एक्टिविस्ट वो Supreme Court जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग बस बने रहिए और साथ देते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। इस पर जो भी अगर अपडेट आता है फिर से आप लोग के साथ शेयर, शेयर करता हूँ। तब तक के लिए बाय।